वेल्टम बाक तो माई चानल आई विश कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी फैमिली में बहुत अच्छे से एंजॉइ कर रहे होंगे तो आज का यह जो वीडियो है हमारा पनीर की ही एक रेसिपी मैंने दुबारा से शेयर करी है इसको हम कहेंगे पनीर घोटाला चीज रेसिपी चीज इसलिए क्योंकि मैंने इसको यहाँ पर जो डेकोरेशन के लिए मैंने उपर स्प्रिंकल किया था वो मैंने यहाँ पर चीज आट किया था तो चलिए हम फिर स्टार्ट करते हैं हमाई रेसिपी के साथ सबसे पहले अगैन मैंने यहाँ पर एक मैं निया पर लसन बहुत ही बारीक चॉप करके आपर मिंस करके मैंने आड किया है और ढारीक मैंने यहां पर दो अरीमिर चाट करी है बारीक, यहां पर मैंने गल्ती करिया कि मेरा जीरा है वो ओफ्राइ हो गया था तो उसका प्लीस द्यान रखेगा अब इस stage में हमने जो vegetable से वो add करना start किया है सबसे पहले मैंने यहाँ पर प्याज add करा है प्याज मैंने एक ही लिया था उसी को मैंने बारीक चॉप करके add कर दिया बड़ा था size में और उसके बाद साथ के साथ मैंने यहाँ पर एक हमारी capsicum मतलब की शिम्ला मिर्चाट करिए यहाँ पर मैं थोड़ा से नमक डालूंगी ताकि प्याज जल्दी से fry हो जाए उनको बस मुझे जादा से जादा थोड़ा से ट्रांसल्यूसेंट करना है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सब्जी में हलल का सा ओयल दिखने लग गया है इस stage पर मैंने एक कप मतल आड़ करें यह आपका choice है आप चाहें तो आड़ कर सकते हैं या फिर आप स्किप कर सकते हैं अब आपर आती है हमारे सूक्य मसालों की तो मैंने यहाँ पर सब्सेपहले एक स्पून हल्दी पौटर एट किया है एक से देड़ चमज मैंने यहाँ पर लाल मेज्च पिसा हूँ हा ऐटंगिया है अग्ण को अर इन मसालों कौं मुझे यहाँ बढ़े yummy कर लेंगे एक बाउल बोलेंगे और दो कप मानेंगे उसको वो मैंने टमाटर का पेस्ट प्योरी उसको बना के मैंने आट किया है नॉर्मल प्योरी है मैंने अलग से टमाटर को बॉयल नहीं किया था और इसको मैंने इसको पकने के लिए रख दिया है आप देख सकते हैं कि कुछ टाइम पकने के बाद में यहाँ पर जो ग्रेवी है उसमें उबाल आने लग गया है इस स्टेज पर मैंने यहाँ पर जो नमक मुझे सबजी में आट करना था वो मैंने आट किया है इसको हम अगेन दुबारा से थोड़ा सा मिक्स करेंगे यहाँ पर मैंने एक पाउडर यूज किया है इसको सीजनिंग पाउडर कहा जाते है अरोमाट सीजनिंग पाउडर यह बेसिकली फ्लेवरिंग के लिए पॉपस के हिसाब से यूज किया जाता है और साथ ही मैंने उसमें एक कप मिल्क आट किया है यह आप्शनल है आप चाहें तो आट करें या आप चाहें तो इसे स्किप कर दें मेरी तरफ से मैं कोशिश करती हूँ कि मिल्क ही आट करूं ग्रेवी वाले रेसिपीज में अब यहां पर मैंने एक चमच गरममसाल आट किया है पिसा हुआ और इसको मैंने प्रॉपरली मिक्स कर दिया है यहां पर अगर आप देख सकते हैं तो सब्जी में अच्छा से एक बॉयल आ चुका है उसके बाद में मैंने जो पनीर लिया था और लगभग से लगभग 200 ग्राम पनीर मैंने लिया है उसको मैंने अच्छे से आप बोल सकते हैं कि घीस के आट कर दिया है इसको अब हम प्रॉपरली मिक्स कर देंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबजी आलमोस्ट रेडी हो चुकी है, उबाल भी आने लग गया है, पर मुझे इसमें थोड़ा सा ग्रेवी जादा रखना था, इसलिए मैंने मिल्क थोड़ा सा और आट किया है, यह आपकी चोईस पर आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, सबजी आलमोस्ट रेडी है, आप उपर से यहाँ पर कोरियंडर स्प्रिंकल करिए, अब इस टेज की बाद मैंने मैंने इसको प्रॉपरली थोड़ा सा और मिक्स करा है, क्योंकि मैंने यहाँ पर धनिया आट किया था, तो हलका सा पकाने के लिए, सर्विंग के लिए मैंने एक अलग से छोटा सा कड़ाई है, उसमें मैंने सर्व करने के लिए इसको आट रख दिया है, बस, अब यहाँ पर आपकी जो रेसिपी है, वो तयार हो गई है, अमेजिंगली टेस्टी लगती है, बहुत ही सिंपल बनती है, यहा पी कैसी लगी, यह प्लीज मुझे बताएगा, थांक यू सो मच, अपना ध्यान रखेगा, बाबाई, टेक केर,